नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। इंडिया न्यूज हरियाणा में आप सभी का स्वागत है। प्रदेश के पूर्व वित्त मंत्री captain abhimanyu ने इंडिया न्यूज हरियाणा से खास बातचीत की। इस दौरान captain abhimanyu ने कहा कि पांच राज्य के चुनाव नतीजे से साफ है कि देश का विपक्ष हवा हवाई है। इन चुनावी नतीजों का असर देश की राजनीति और हरियाणा के चुनावों पर भी दिखेगा। और क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
हमारे साथ हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री captain abhimanyu. अभी जिस तरीके से पांच राज्यों के चुनाव नतीजे आए, तीन राज्य ऐसे रहे जो भाजपा को सत्ता की ओर लेकर के गए राज्यों में, लेकिन इसको हम आगे लोकसभा चुनावों में, विधानसभा चुनाव में किस तरीके से देखते हैं और खासकर हम हरियाणा की बात जरूर करेंगे, वहां क्या असर मानते हैं इसका?
लेकिन पांचों राज्यों के चुनाव परिणाम से एक बात हिंदुस्तान की राजनीति के कोने-कोने से स्पष्ट सुनाई दे रही है, वो है कि देश की जनता ने मोदी जी के नेतृत्व और मोदी जी की नीतियों पर अपनी मोहर लगाते हुए इतना बड़ा जनादेश देने का काम किया है, जिसको विपक्ष सेमीफाइनल का चुनाव कहता था, आज विपक्ष धाराशाही पड़ा है। तीन राज्यों के अंदर भाजपा की प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बन रही है। तेलंगाना में भाजपा का मत प्रतिशत दो गुना हुआ है, भले वहां कांग्रेस की सरकार बनी है, लेकिन पहले से दो गुना मत प्रतिशत संकेत दे रहा है कि आने वाला समय लोकसभा में यह तेलंगाना भी भाजपा के पक्ष में झुकने वाला है। मिजोरम में भी भाजपा की सीटें कांग्रेस से ज्यादा आना यह संकेत दे रहा है कि पूर्वोत्तर में भी भाजपा बहुत बड़ी गहरी पैठ बना चुकी है। तो इन चुनाव के परिणाम से यह स्पष्ट है कि आज विपक्ष, देश का विपक्ष वह हवा हवाई है, वह जमीन और धरातल से पूरी तरह कट चुका है, जनता की नब्ज को पहचानने में पूरी तरह नाकाम है और इसका निश्चित तौर पर बड़े सुखद इसका प्रभाव हरियाणा प्रदेश की राजनीति पर भी पड़ने वाला है। और हरियाणा में पहले भी 10 की 10 हम लोकसभा की सीटें जीते हैं, फिर से हरियाणा प्रदेश में 2024 में हरियाणा के जनता के आशीर्वाद से 10 कमल के फूल हरियाणा के जनता मोदी जी के झोली में डालने का काम करेगी।
दस कमल के फूल तो फिर चाबी कहाँ रहेगी? क्या साथ में मानते हैं, नहीं मानते हैं? जो कि इस विधानसभा में जिसने साथ दिया
पहले भी नहीं थी, पिछले लोकसभा चुनाव में भी 10 कमल के फूल हैं, विधानसभा चुनाव में भी हमने कमल के फूल पर 90 सीटों पर चुनाव लड़ा है। हमारा चुनाव पूर्व कोई गठबंधन नहीं था। यह विधानसभा के कार्यकाल में बहुमत साबित करना लोकतांत्रिक जिम्मेदारी है। सबसे बड़ी पार्टी के नाते से मनोहर लाल जी के नेतृत्व में सरकार अच्छी तरह चले, अपने बहुमत को साबित करे, इसलिए सहयोग लेना पड़ा। तो ये विधानसभा के कार्यकाल में उनकी सीटें हैं और सहयोग की आवश्यकता रही, उन्होंने सहयोग दिया, इस बात के लिए उनका साधुवाद है। और जहां तक चुनाव की बात है, हमारी नीति स्पष्ट है,
तो विधानसभा में कहाँ देखते हैं हरियाणा को आने वाले दिनों में? लोकसभा में तो आपने कहा दस के दस, विधानसभा में
हैट्रिक लगेगी।
हैट्रिक की आप बात कर रहे हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो बाकायदा चार उप मुख्यमंत्री जातिगत आधार पर भी कह चुके हैं, वो मुख्यमंत्री को लेकर, चार उप मुख्यमंत्री को लेकर उन्होंने तो अपना क्राइटेरिया तैयार कर लिया है।
देखिए, जितने पिछले सालों में, एक दो सालों में विपक्ष के आप तौर तरीके देखिए, विपक्ष वही सब कार्य करता चला रहा है जो कार्यों की वो निंदा और भर्त्सना किया करता था। ये भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब हों या और कांग्रेस के अन्य सभी नेता हों, हुड्डा साहब कहा करते थे कि जब शैलजा जी राज्यसभा गई थी कि राज्यसभा जो है वो नकारे हुए नेता जाया करते हैं, और जब खुद पिता पुत्र चुनाव हारे तो अपने बेटे को उसी, अब मैं वो शब्द उनके बेटे के लिए उपयोग नहीं करना चाहता हूं जो उन्होंने अपनी नेत्री के लिए किए थे, लेकिन उसी राह पर उनको चलना पड़ा। वो जो कहा करते थे कि इतने हरियाणा छोटा राज्य है, इस राज्य के अंदर इतने ये उप मुख्यमंत्री बनाना, आज उनकी पार्टी के चार चार तो कार्यकारी अध्यक्ष हैं, पांच अध्यक्षों के साथ कांग्रेस प्रदेश में है, मुख्यमंत्री के अतिरिक्त चार उप मुख्यमंत्री की घोषणा वो कर रहे हैं। जो स्वयं इन सब बातों का विरोध किया करते थे, आज इस स्तर पर आ गए हैं। जिन लोगों ने वन ओल्ड पेंशन स्कीम को खत्म करके न्यू पेंशन स्कीम लागू की थी, आज जनता से बिना माफी मांगे, बिना क्षमा मांगे, आज वह ओल्ड पेंशन स्कीम का विरोध किस मुंह से कर रहे हैं, मेरी समझ से बाहर है।
सीधे तौर से निशाना एक तरफ साधा है कांग्रेस के ऊपर, खासकर चाहे वो परिवारवाद की बात हो, चाहे वो भ्रष्टाचार की बात हो, गिरोह की बात हो, इसको लेकर। लेकिन साथ साथ एक बात जरूर कहते नजर आए कि हरियाणा में 10 की 10 लोकसभा में BJP कमल के फूल पर जीत हासिल करेगी, यह दावा पूर्व मंत्री captain abhimanyu ने किया। दिल्ली से दीपक शर्मा, इंडिया न्यूज।